हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना YouTube channel science Guru Ravi में। गाइज, आप सभी को पता है कि हम Cytology अर्थात कोशिका विज्ञान पढ़ रहे हैं। इसकी एक क्लास समाप्त हो चुकी है। अगर आपने वो पहली क्लास नहीं पढ़ी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। गाइज, सबसे पहले हम क्या करते हैं, कल हमने जो पढ़ा उसका रिवीजन करते हैं पाँच सात मिनट में, फिर हम आज की क्लास स्टार्ट करेंगे ताकि आपका नियंत्रण प्रयास बना रहे हमारे इस टॉपिक पर। देखिए, चैप्टर का नाम है Cytology. Cytology हिंदी में कहा जाता है कोशिका विज्ञान। कोशिका विज्ञान। गाइज, साइटो का मतलब क्या होता है? देखिए, किसी भी चैप्टर की शुरुआत करने से पहले उस चैप्टर की मीनिंग आपको समझ में आना जरूरी है। मैंने कल डिटेल में पढ़ाया है, इसलिए कल की वीडियो आप जरूर देखें। गाइज, साइटो का मतलब होता है सेल। एक्चुअली में साथियों, Cytology एक लैटिन भाषा का शब्द है जिसमें साइटो का मतलब होता है सेल अर्थात कोशिका, और जो लॉजी शब्द है साथियों, इसका मतलब होता है टू स्टडी, यानी कि अध्ययन करना। यहां से साथियों Cytology की, या फिर हम कह सकते हैं कि कोशिका विज्ञान की डेफिनेशन निकल के आती है। कोशिका विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें साथियों हम कोशिका के बारे में अध्ययन करते हैं। मैंने कहा कि कोशिका विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम कोशिका के बारे में अध्ययन करते हैं। साइटो का मतलब सेल है, सेल को हिंदी में कहा जाता है कोशिका। लॉजी का मतलब होता है टू स्टडी, यानी कि अध्ययन करना। कोशिका के बारे में अध्ययन करना ही क्या कहलाता है? Cytology, कोशिका विज्ञान कहलाता है। इतनी बात क्लियर है। गाइस, जो Cytology शब्द है, ये Cytology शब्द किस वैज्ञानिक ने दिया था? कल मैंने बताया था, ये दिया था भैया हार्टविग ने। किसने? हार्टविग ने दिया था। बोलो, इतनी कहानी आपको पता है या नहीं पता? अगला क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था कि कोशिका विज्ञान का जनक कौन है? कोशिका विज्ञान का जनक तो कौन है भैया? कोशिका विज्ञान का जनक है Robert Hooke.
Robert hooke जी ये ऐसे महान वैज्ञानिक थे साथियों जिन्होंने सबसे पहले कोशिका के बारे में बताया। इन्होंने बताया कि संसार में जितने भी सजीव हैं साथियों, सभी सजीव कोशिका से मिलकर के बने होते हैं। जब भी किसी सजीव का निर्माण होता है तो सबसे पहले साथियों एक कोशिका का निर्माण होता है और उसी एक कोशिका से भैया पूरी लिविंग बॉडी, पूरे सजीव शरीर का निर्माण होता है। सबसे पहले साथियों 1665 में इस Robert hooke जी ने कोशिका की खोज की थी। किसमें की थी? cork tissue में की थी। कल मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया था। इसलिए साथियों इस Robert hooke जी को कोशिका विज्ञान का जनक कहा जाता है। और बात करें अगला, मैंने आपको बताया था आधुनिक कोशिका विज्ञान का जनक कौन है। आधुनिक कोशिका विज्ञान का जनक, तो आधुनिक कोशिका विज्ञान का जनक है साथियों स्वानसन। ये स्वानसन वह महान वैज्ञानिक है साथियों जिन्होंने कोशिका के ऊपर एक पूरी बुक ही लिख दी। बुक का नाम है the cell. The cell ये इस पुस्तक का नाम है भैया। मैंने कहा आधुनिक कोशिका विज्ञान का जनक कौन है? स्वानसन है। गाइड स्वानसन को आधुनिक कोशिका विज्ञान का जनक इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने कोशिका पर इतना काम किया साथियों कि इन्होंने कोशिका पर पर्सनल एक पुस्तक ही लिख दी। पुस्तक का नाम है the cell. फिर मैंने आपको बताया था साथियों भारतीय कोशिका विज्ञान का जनक कौन है। भारतीय कोशिका विज्ञान का जनक, भारतीय कोशिका विज्ञान का जनक है साथियों ए के शर्मा। ए के शर्मा साथियों वो भारतीय महान वैज्ञानिक है जिन्होंने कोशिका पर काम किया और इसे ही साथियों भारतीय कोशिका विज्ञान का जनक कहा जाता है। देखिए यहां से कितने सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए क्लियर हुए। कल हमने इन सभी के बारे में डिटेल में अध्ययन किया था, डिटेल में हमने पढ़ाई की थी, एक एक बात एक एक पॉइंट आपको क्लियर हो गया था। इसलिए मैं कहता हूं साथियों कि अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। Cytology, cytology विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम कोशिका के बारे में अध्ययन करते हैं। साइटो एक लैटिन भाषा का शब्द है Cytology, जिसमें साइटो का मतलब होता है सेल अर्थात कोशिका और लॉजी का मतलब होता है टू स्टडी यानी कि अध्ययन करना। कोशिका के बारे में अध्ययन करना ही क्या कहलाता है? Cytology यानी कि कोशिका विज्ञान।
इतनी बात क्लियर है। Cytology जो शब्द है साथियों वो हार्टविग नाम के वैज्ञानिक ने दिया था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कोशिका विज्ञान का जनक कौन है तो भैया Robert hooke है, क्योंकि सबसे पहले कोशिका के बारे में इन्होंने ही बताया था। आधुनिक कोशिका विज्ञान का जनक स्वानसन है, इसकी पुस्तक का नाम है the cell, और भारतीय कोशिका विज्ञान का जनक है ए के शर्मा। यहां तक साथियों हमने कल चर्चा कर ली थी। गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोशिका की खोज के बारे में कि सबसे पहले कोशिका की खोज किसने की थी, मृत कोशिका की खोज किसने की थी, जीवित कोशिका की खोज किसने की थी और किसमें की थी। गाइज मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम रवि है, मैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बायोलॉजी पढ़ाता हूं। जो कंटेंट आपको पेड कोर्स में उपलब्ध नहीं होता उससे अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करता हूं। आपको हमारे साथ जुड़ने के लिए एक रुपये देने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। गाइज अगर आप फेसबुक पेज से ये वीडियो देख रहे हो और अगर आपको बायोलॉजी पढ़नी है, हमारे बहुत सारे फ्री ऑफ कॉस्ट लेक्चर देखने हैं, तो यूट्यूब चैनल पर आइए, आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने गाइज यूट्यूब चैनल पर बहुत सारे फ्री ऑफ कॉस्ट बायोलॉजी के वीडियो अपलोड कर रखे हैं जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। और गाइज अगर आप यूट्यूब पे ही देख रहे हो तो टेंशन मत कीजिए, मैंने बहुत सारे वीडियो करा रखे हैं, आप चैनल पर जाकर चेकआउट कर लीजिए। और आगे आगे मैं आपको इतना अच्छा कंटेंट दे दूंगा कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आपको कहीं और जगह से बायोलॉजी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैंने बहुत सारे चैप्टर करवा रखे हैं और बहुत सारे चैप्टरों की एमसीक्यू की सीरीज भी करवा रखी है और बहुत सारे ऐसे टॉपिक है जिनके ऊपर कोई वीडियो बनाता ही नहीं है, ऐसे ऐसे टॉपिक पर मैंने वीडियो बना रखी है बिल्कुल आसान भाषा में। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप फेसबुक पेज से देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए, अगर आप यूट्यूब चैनल से देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। अब करते हैं साथियों हम आज की क्लास की शुरुआत। अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो गाइज स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम आगे बढ़ सकें। चले भैया आगे, ओके। देखिए भैया ध्यान से सुनना, एक एक पॉइंट आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। हम बात कर रहे हैं कोशिका की खोज की। किसकी भैया? कोशिका की खोज। सबसे पहले साथियों कोशिका की खोज की थी Robert hooke ने।
Robert hooke ने। वैज्ञानिक का नाम क्या है साथियों? Robert hooke. कौन से साल में की थी? तो भैया 1665वीं साल में की थी। 1665 वह साल था साथियों जिसमें लोगों को पता चला कोशिका के बारे में। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि कोशिका की खोज किसने की, तो आप किस वैज्ञानिक का नाम लोगे? Robert hooke का। इतनी बात क्लियर है। कौन से साल में की? तो 1665 में की। 1665 साथियों वो साल है जिसमें कोशिका के बारे में लोगों को पता चला। और किसमें की थी साथियों? तो याद रखना मेरे भाई, cork tissue में की थी। अब बात आती है कि ये cork tissue क्या होता है, ये कॉर्क उत्तक क्या होता है, cork tissue क्या होता है। तो सबसे पहले cork tissue के बारे में समझते हैं। देखिए गाइज, अगर आपने देखा हो तो आज के लगभग 10 साल पहले, 10 या 15 साल पहले हमारे घरों में जो आचार की केटलियां होती थी, उन आचार की केटलियों पर साथियों जो ढक्कन लगे होते थे वो किसके होते थे साथियों? cork tissue के। लेकिन इस एग्जाम्पल से पहले मैं आपको एक बात और बताने वाला हूं। आप एक काम करिए, किसी पेड़ का एक तना लीजिए। पेड़ का आपने तना ले लिया, ओके साथियों, पेड़ के तने के ऊपर की जो छाल होती है साथियों, उस छाल को आप हटाइए। छाल को हटा दिया आपने। छाल हटाने के बाद में साथियों पेड़ के तने की जो आपको परत दिखाई देती है बेटा, वो होती है cork tissue की परत। किसकी परत होती है? cork tissue की परत। और इसी cork tissue की परत से पहले के जमाने में आचार की जो केटलियां होती थी बेटा, उनके ऊपर जो ढक्कन होते थे वो ढक्कन किसके बने होते थे बेटा? cork tissue की परत के बने होते थे। और एग्जाम्पल दूं मैं आपको, इत्तर जो होता है, इत्तर की बोतलों पर आपने ढक्कन देखा होगा, इस जमाने में भी चलता है, जैसे कि अजमल जैसे ब्रांड है ना इत्तर की, उनकी बोतलों पर अभी भी आज के समय में भी देखना हो कभी cork tissue की परत के कैप होते हैं। जो cork tissue होता है उसके ढक्कन होते हैं भैया इत्तर की बोतलों पर। शैंपेन की जो बोतल आती है बेटा, उन शैंपेन की बोतलों पर cork tissue के ढक्कन होते हैं। तो अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि cork tissue क्या होता है। एक बार और बताता हूं, पेड़ का आप तना लीजिए, बीच में से कटा हुआ भाग मैं आपको फोटो लगा दूंगा यहाँ पर, उसकी छाल हटाइए। छाल हटाने के बाद में बेटा जब आप परत, जब आप देखते हो तो वो परत आपको जो दिखाई देती है वो cork tissue की परत दिखाई देती है।
तो याद रखना मेरे दोस्त, अभी तक मैंने क्या बताया कि कोशिका की खोज Robert hooke ने की थी। 1665 वह साल था जिसमें लोगों को पता चला कि भैया कोशिका होती है। कोशिका के बारे में किसमें की थी? तो cork tissue में की थी। अब देखिए कैसे की, वो देखिए। तो Robert hooke उस जमाने में भैया 1665 की साल थी, उस जमाने में कोई माइक्रोस्कोप तो था नहीं, लेकिन इसी ने ही भैया जो कांच होते हैं ना, उन कांचों को घिस घिस करके पीस पीस कर साथियों क्या बनाया था, खुद का ही एक माइक्रोस्कोप बनाया था। माइक्रोस्कोप को हिंदी में कहा जाता है, मैं लिख देता हूं माइक्रोस्कोप, इसे हिंदी में कहा जाता है सूक्ष्मदर्शी। गाइज ये एक ऐसा यंत्र होता है, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं, ये ऐसे यंत्र होता है जिसे हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते, उसे साथियों इस यंत्र से देख सकते हैं। जैसे कि बैक्टीरिया, वायरस, क्या इन्हें हम नग्न आंखों से देख सकते हैं क्या? नहीं, नग्न आंखों से नहीं देख सकते, लेकिन अगर आप इस यंत्र की सहायता से आप देखोगे उन्हें देख सकते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया माइक्रोस्कोप के बारे में। ओके, तो Robert hooke ने साथियों इसी के द्वारा बनाया हुआ एक माइक्रोस्कोप तैयार किया था, कांचों को पीस पीस कर, कांचों को घिस घिस करके। इसी माइक्रोस्कोप के नीचे इन्होंने क्या किया साथियों, ये जो cork tissue है, इस cork tissue की परत को रखा। इन्होंने क्या किया, इस cork tissue की परत के नीचे, सॉरी, इस माइक्रोस्कोप के नीचे इस cork tissue की परत को रखा। तो इन्हें साथियों इस प्रकार की संरचना दिखाई दी। इस माइक्रोस्कोप कर, माइक्रोस्कोप पर साथियों इस cork tissue की परत की कुछ इस तरीके से संरचना दिखाई दी, इस तरीके से संरचना दिखाई दी भैया, इस तरीके से इसे संरचना दिखाई दी। किसे भैया? Robert hooke को। इस तरीके से संरचना, ये संरचना दिखाई दी साथियों। केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा साथियों, इस प्रकार की संरचना बेंजीन के, बेंजीन जैसी संरचना दिखाई दे रही है आपको, तो हम कह सकते हैं कि बेंजीन के समान संरचना दिखाई दी। लेकिन भैया Robert hooke जी ने कहा कि रूम के समान कुछ इस तरीके से बहुत सारे रूम के समान इन्हें संरचना दिखाई दी। और ये जो रूम के समान जो संरचना थी साथियों, ये भी भैया इस तरीके से छोटी-छोटी इकाइयों से मिलकर के बनी हुई थी। ये रूम के समान जो संरचना थी साथियों, ये बेंजीन के समान जो संरचना थी भैया, ये छोटी-छोटी इकाइयों से बनी हुई थी। ऐसा किसने कहा? ऐसा कहा भैया Robert hooke जी ने। और ये जो छोटी-छोटी इकाइयां थी साथियों, इन छोटी-छोटी इकाइयों को नाम दिया सेला, और बाद में इस सेला शब्द को ही कहा सेल, जिसे कोशिका कहा गया। सेल को हिंदी में क्या कहा जाता है? कोशिका।
इस तरीके से भैया सबसे पहले Robert hooke ने cork tissue में सूक्ष्मदर्शी की सहायता से इन कोशिकाओं को देखा। इन्होंने कहा कि भैया बेंजीन के समान जो ये संरचना है, रूम के समान ये जो संरचना आपको दिखाई दे रही है, ये रूम के समान संरचना छोटी-छोटी संरचनाओं से बनी हुई होती है, इन छोटी-छोटी इकाइयों से मिलकर के बनी हुई होती है। और इन छोटी-छोटी इकाइयों को ही नाम क्या दिया साथियों, सबसे पहले इन्होंने सेला। ये एक लैटिन भाषा का शब्द है और बाद में इस सेला को चेंज करके क्या कहा गया साथियों, सेल कहा, कोशिका कहा गया। और भैया Robert hooke जी ने, इस Robert hooke जी ने इस संरचना की तुलना किससे की थी, मधुमक्खी के छत्ते से। इन्होंने तुलना की थी भैया मधुमक्खी के छत्ते से। मधुमक्खी का जो छत्ता होता है ना साथियों, उस मधुमक्खी के छत्ते से इसकी तुलना की थी। इन्होंने कहा कि जिस तरीके से मधुमक्खी के छत्ते में हजारों लाखों की संख्या में कोशिकाएं होती है, ठीक उसी प्रकार साथियों इस रूम के समान जो संरचना आपको दिखाई दे रही है, बेंजीन के समान जो संरचना दिखाई दे रही है, इसमें हजारों लाखों की संख्या में क्या होती है साथियों, कोशिकाएं होती है। इन्होंने ऐसा कहा कि cork tissue की जो संरचना होती है साथियों, इस cork tissue की संरचना में हजारों लाखों की संख्या में क्या होती है साथियों, सेल होती है, कोशिका होती है। कुछ इस तरीके से भैया Robert hooke जी ने 1665 में cork tissue में कोशिका को देखा, कोशिका की खोज की। लेकिन साथियों इस बात का याद रखना, ये जो कोशिका थी ये भैया डेड कोशिका थी, डेड सेल थी, यानी कि मृत कोशिका थी। तो अगर आपसे ऐसे आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे पहले कोशिका की खोज किसने की, तो आपका राइट आंसर होगा Robert hooke. कब की थी? 1665 में की थी। किसमें की थी? तो cork tissue में की थी। अब cork tissue क्या होता है साथियों, ये आपको अच्छे से पता है। कोई पेड़ का तना लीजिए, पेड़ के तने के ऊपर की छाल को आप हटाइए, उसके अंदर आपको जो परत दिखाई देगी साथियों वो cork tissue की दिखाई देगी। माइक्रोस्कोप क्या होता है, माइक्रोस्कोप के बारे में आपको अच्छे से पता है, जिसे हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते साथियों, उन्हें हम इस यंत्र की सहायता से, इस माइक्रोस्कोप की सहायता से देख सकते हैं। तो इन्होंने भैया इस cork tissue की परत को माइक्रोस्कोप के नीचे रखा तो इन्होंने कुछ इस बेंजीन के समान संरचना देखी। बेंजीन के समान जो संरचना थी साथियों, ये भी इन छोटी-छोटी इकाइयों से मिलकर के बनी हुई थी। Robert hooke जी ने कहा कि भैया ये बेंजीन के समान या रोम के समान जो संरचना है ये इन छोटी-छोटी इकाइयों से मिलकर के बनी हुई है। और साथियों ये छोटी-छोटी इकाइयों को सबसे पहले उन्होंने नाम दिया सेला, बाद में इन्हें सेल यानी कि कोशिका कहा।
Robert Hooke जी ने इसकी तुलना किससे की थी? भैया मधुमक्खी के छत्ते से की थी। इन्होंने बताया कि जिस तरीके से साथियों एक मधुमक्खी के छत्ते में हजारों लाखों की संख्या में मधुमक्खियां होती है, ठीक उसी तरीके से इस रूम में, या फिर मैं कह सकता हूं इस cork tissue में, इस cork tissue में हजारों लाखों की संख्या में क्या होती है साथियों, कोशिकाएं होती है। लेकिन इनकी बदकिस्मती थी साथियों, इन्होंने जो कोशिका खोज की उन कोशिका, वो कोशिका कैसी थी? वो कोशिका मृत कोशिका थी। फिर भी भैया ये बदकिस्मती नहीं है, उस समय की बहुत बड़ी खोज थी साथियों 1665 साल में, जिसने सबसे पहले कोशिका के बारे में बताया। तो सोचिए कोशिका कितनी अच्छी चीज है, जिसे लोगों को पता लगा कि इस कोशिका से ही भैया हमारे शरीर का निर्माण हुआ। जितने भी सजीव है साथियों सभी सजीव कोशिका से बने होते हैं। तो उस समय की बहुत बड़ी खोज थी। आज के समय में भी साथियों वो खोज बहुत बड़ी है, लेकिन जीवित कोशिका होती हमारे मन में आता है तो अगर जीवित कोशिका होती तो और भी अच्छी बात है। मेरा कहने का मतलब यह है कि एक अन्य वैज्ञानिक और था जिसने साथियों जीवित कोशिका की खोज की, उसके बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भैया मृत कोशिका की खोज किसने की थी, तो Robert Hooke ने की थी। या सबसे पहले कोशिका की खोज किसने की थी, तो Robert Hooke जी ने की थी। कब की थी? 1665 में। किसमें की थी साथियों? cork tissue में की थी। जो कोशिका खोजी गई थी साथियों वो मृत कोशिका थी। बोलो, इतनी कहानी आपको समझ में आई या नहीं आई? हाँ भैया, आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है सबसे पहले कोशिका की खोज किसने की थी, तो Robert Hooke जी ने की थी। आपसे आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जाता है कि Robert Hooke जी ने कौन से साल में सबसे पहले कोशिका की खोज की, तो 1665वीं साल में। आपसे आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे पहले कोशिका की खोज Robert Hooke जी ने किसमें की, तो भैया cork tissue में की। आपसे आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जाता है कि मृत कोशिका की खोज किसने की, तो मृत कोशिका की खोज की थी साथियों Robert Hooke जी ने। अब हम बात करने वाले हैं साथियों जीवित कोशिका की खोज किसने की। एक बात और बता दूं साथियों मैं आपको, Robert Hooke जी का जो जीवन काल है वो है 1635 से लेकर के 1703 तक। याद होता है तो ठीक है, नहीं होता है तो कोई बात नहीं। इतनी कहानी समझ में आ गई गाइज? तो अगर ये कहानी आपको समझ में आ गई है तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिया भैया स्क्रीनशॉट। अब हम आगे चलते हैं और जानते हैं कि भैया जीवित कोशिका की खोज सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने की। चलिए भैया आगे, ओके। देखिए भैया अब बात करते हैं जीवित कोशिका के बारे में कि भैया ऐसे कौन से वैज्ञानिक थे जिसने जीवित कोशिका के बारे में हमें बताया। देखिए भैया एक वैज्ञानिक का नाम आपने सुना होगा, Antonie Van Leeuwenhoek Hooke, Antonie van Leeuwenhoek. इस वैज्ञानिक ने भैया सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज की थी। कब? 1676 में जीवित कोशिका की, जीवित कोशिका की। और मृत कोशिका की खोज कब की गई थी साथियों? तो आपको याद रखना है 1665 में। किस वैज्ञानिक ने? तो भैया Robert hooke ने। किसमें की थी? तो cork tissue में। कैसी कोशिका थी ये? तो ये भैया डेड सेल थी, यानी कि मृत कोशिका थी। कैसी कोशिका थी भैया ये? ये थी भैया मृत कोशिका। लेकिन अगर आपसे आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जाए कि जीवित कोशिका की खोज किसने की, तो किसने की थी भैया? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहुक ने। कब की थी साथियों? कौन से साल में की थी? 1676। अब कैसे कि इसकी क्या कहानी है? तो गाइज क्या हुआ, ऐसा कहा जाता है कि ये जो एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक जी है, ये एक दिन अपने गार्डन में पौधों को पानी दे रहे थे। ध्यान से सुनना, इंटरेस्ट आएगा। मैंने क्या कहा कि इस वैज्ञानिक ने, एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक जी ने क्या कहा, इस लोगों ने कहा कि एक दिन की बात है कि भैया ये, अ, अपने गार्डन में पानी दे रहे थे, ठीक सा पौधों को। अचानक बारिश आ गई। अब बारिश आ गई साथियों, तो आप जानते हो कि किसी पौधे में तो मिट्टी को इधर उधर खुसकाने में अपना हाथ चला ही जाता है। अगर आप पौधों को पानी दे रहे हो तो मिट्टी में हाथ तो होते ही होते हैं। क्या हुआ, अचानक बारिश आई साथियों, तो जब ये बाद में अपने घर आए तो इन्होंने देखा कि इनके नाखूनों में मिट्टी के, मिट्टी फंसी हुई थी। नाखून बड़े-बड़े थे, इनके नाखूनों में मिट्टी फंसी हुई थी। तो जो वैज्ञानिक होता है ना, उसे बेटा कुछ अजीब अजीब से दिमाग में कुछ ना कुछ आता रहता है, क्यूरियोसिटी होती रहती है। उन्होंने क्या किया, इसके पास इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप थी। उस समय साथियों 1676 में माइक्रोस्कोप का आविष्कार हो गया था, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप थी। इन्होंने क्या किया, इस मिट्टी को निकाल करके साथियों इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप पर रख दिया। ठीक साहब, क्या किया इन्होंने, इस मिट्टी को निकाल करके इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप पर रख दिया। गाइज इन्होंने देखा कि इस मिट्टी में कुछ मॉलिक्यूल्स, कुछ पार्टिकल इस तरीके से घूम रहे थे साथियों। इन्हें कुछ पार्टिकल साथियों इस तरीके से घूमते हुए दिखाई दिए।
और बाद में पता लगा साथियों कि ये जो पार्टिकल मैंने देखे हैं ये भैया बैक्टीरियल सेल है, बैक्टीरियल सेल है, ये जीवाणु की कोशिका है भैया। ये क्या है? ये जीवाणु की कोशिका है। तो कुछ इस तरीके से साथियों एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने सोलह सौ सोलह सौ छिहत्तर में जीवित कोशिका की खोज की। कितना आसान है, कितना सिंपल है यार। 1665 में Robert hooke जी ने cork tissue में जीवित मृत कोशिका की खोज की और 1676 में एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने जीवित कोशिका की खोज की। किस तरीके से की, मैंने आपको कहानी समझाई दोनों की। तो एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने भैया जीवित कोशिका की खोज की थी कब? 1676 में। इतनी कहानी समझ में आ गई। अब आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछे कि कोशिका की खोज किसने की, तो सबसे पहले आपको बताना है Robert hooke ने की थी 1665 में। किसमें की थी? तो cork tissue में की थी भैया, मृत कोशिका की खोज की थी। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि जीवित कोशिका की खोज किसने की थी, तो भैया एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने की थी 1676 में। सबसे पहले खोजी गई जीवित कोशिका कौन सी थी? तो भैया जीवाणु की कोशिका थी, बैक्टीरियल सेल थी। गाइस ये जो एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक है ना, इसका साइंस के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान रहा है। इन्होंने बहुत सारी खोजें की। जैसे कि अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि आरबीसी, गाइस ये एक ब्लड की सेल है, RBC red blood cell, red blood cell, लाल रक्त कोशिका या फिर कणिका कह सकते हो आप। सुना है ना, RBC, WBC, platelets, blood cell है, वो वाली आरबीसी। तो इस आरबीसी की खोज के बारे में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो कौन है? यही है भैया एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक। अगर आपसे पूछा जाए कि भैया शुक्राणु की खोज किसने की थी, तो शुक्राणु की खोज भी भैया इसी एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने की। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि प्रोटोजोआ की खोज किसने की थी, तो भैया प्रोटोजोआ की खोज भी सबसे पहले एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने ही की थी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए जीवाणु की खोज किसने की थी, तो भैया जीवाणु की खोज भी एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने ही की, क्योंकि भैया ये जो सेल देखी, ये बैक्टीरियल सेल किसने देखी सबसे पहले? इसी एंटनी वॉन ल्यूवेनहुक ने देखी।
तो या तो हम यह कह दे कि जीवित कोशिका की खोज किसने की, भाई जीवित कोशिका की खोज किसने की, तो हम कह सकते हैं भैया कि जीवित कोशिका की खोज भी एंटनी वॉन ल्यूवेनहोक ने ही की है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि सबसे पहले जीवाणु की खोज किसने की, तो एंटनी वॉन ल्यूवेनहोक ने की। इसके अलावा दोस्तों आपको याद रखना है आरबीसी की खोज भी, शुक्राणु की खोज भी और प्रोटोजोआ की खोज भी किसने की थी, एंटनी वॉन ल्यूवेनहोक ने ही की थी। बोलो, क्या अब तक मैंने आपको जो पढ़ा है वो आपको समझ में आया या नहीं आया? हम्म, हाँ जी भैया बोलिए। गाइज अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए आज के क्लास में आपके कितने सारे क्वेश्चन क्लियर हुए। गाइज अगर आपको ये कहानी समझ में आ गई है तो मुझे ये बताओ, अब आपसे कोई अगर ये पूछे कि भैया कोशिका की खोज किसने की और कोशिका की खोज से संबंधित अगर आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में कोई भी क्वेश्चन आए तो आप शत प्रतिशत साथियों उस क्वेश्चन को करके आओगे। अगर आप नहीं करके आते हो तो भैया ये मेरी गलती नहीं है, ये आपकी गलती है, क्योंकि आपने मेरे द्वारा बोली हुई बातों को, मेरे द्वारा कही हुई बातों को अच्छे से नहीं सुना। अगर सुनते और आप नोट्स बनाते साथियों शुरू से पहली क्लास से, तो गाइज आप क्वेश्चन जरूर करके आते। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, पेन लीजिए, कॉपी लीजिए, किताब लीजिए और नोट्स अपना। देखो नोट्स मैं नहीं देता, बहुत सारे स्टूडेंट ये कहते हैं कि नोट्स दिया करो, नोट्स दिया करो। गाइज नोट्स देने का कोई फायदा नहीं है। वैसे जो मैं आपको नोट्स दूंगा वो बात तो किताब में भी लिखी हुई है, हो सकता है थोड़ी कठिन लैंग्वेज में लिखी हुई हो, मैं दूंगा वो थोड़ी इजी लैंग्वेज होती है, लेकिन भैया जो आप आपके मन से, आपकी मेहनत से, आपके दिल से मेरे द्वारा कही हुई बातों को अगर आपने बुक में नोट करोगे आप, तो गाइज उससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती। वो गाइज आपको एक बार पढ़ने में ही याद हो जाएगा, और मैं जो आपको नोट्स दूंगा वो आप दस बार पढ़ोगे तब भी आपको ऐसा लगेगा कि काश मैं एक बार और पढ़ लेता। इसलिए भैया सबसे अच्छी बात मेरी ये है कि आप पेन उठाइए, कॉपी उठाइए और खुद ही अपने नोट्स बनाइए। जो भी नोट्स देते हैं मुझे तो ये सब अच्छे नहीं लगते, ना ही मैंने आज तक किसी के नोट्स पढ़े हैं और ना ही पढ़ूंगा। खुद के बनाओ, खुद पढ़ो यार, इससे अच्छा और कौन सा नोट्स हो सकता है। देखो एक बार आपने मेरी बात सुनी, एक बार आपने उसी बात को आपकी किताब में लिखी, फिर आपने पढ़ा। अरे बेटा, अगर आप किसी के बारे में तीन बार पढ़ लेते हो या तीन बार जान लेते हो तो क्या आप भूलते हो क्या? नहीं। और फिर तो आपका रूटीन बना रहेगा, जैसे जैसे ये आप रोज पढ़ोगे। भाई पिछली क्लास का रिवीजन तो हम आपको इसी क्लास में करवा देते हैं। हाँ, हो सकता है इतना फर्क है कि पिछली क्लास में हम डिटेल में पढ़ाए थे, अब इस क्लास में हम थोड़े शॉर्ट में पढ़ा देंगे, लेकिन रिवीजन तो करवा रहे हैं ताकि आपकी रेगुलरिटी बनी रहे, आप नियंत्रण अपना प्रयास करते रहे। इसलिए नोट्स बनाना अति आवश्यक है। और विश्वास रखना मेरे दोस्त, धैर्य रखना, अगर आप हमारे साथ जुड़े रहोगे तो हम आपको जीत जरूर दिलाएंगे। जिस तरीके से मैं पढ़ाता हूं, मैंने साथियों दो ढाई साल खर्च किए हैं इसी चीज पर, तो मुझे यकीन है। मैंने अपनी जिंदगी के दो साल दिए हैं, ढाई साल दिए हैं, तो कुछ विश्वास है। आपसे भी वादा करता हूं, आप भी करिए, आपको भी जीत मिलेगी। तो आज यहीं तक रखते हैं साथियों, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम। कल हम साथियों संसार की सबसे बड़ी कोशिका, संसार की सबसे छोटी कोशिका, हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका और कोशिका विभाजन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इन सभी के बारे में बात करेंगे और कोशिका सिद्धांत के बारे में बात करेंगे। इसलिए कल हमारी क्लास लेना जरूर आना, भूलना मत। मैं कल कल कोई से भी टाइम, जैसे ही मुझे टाइम मिलता है साथियों, आजकल क्या टाइम का बहुत इश्यू है, इसलिए मैं टाइम फिक्स नहीं कर पा रहा, लेकिन आपको कल जरूर क्लास मिल जाएगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम।